नमस्कार, सुप्रभात दोस्तों। अब तक का सबसे बड़ा सरप्राइज जो हम में से किसी ने नहीं सोचा होगा, इवन हमको भी नहीं मालूम है, वो लेकर सिद्धांत सर आ रहे हैं। रविवार की रात 9 बजे लाइव आएंगे और प्रेजेंट करेंगे आपके सामने वो सरप्राइज जिसके लिए हम सब बहुत बेसब्री से इंतजार करना है। तो प्लीज सेट द रिमाइंडर और 9 बजे रविवार को तैयार रहिए। अब मैं आगे बढ़ता हूं और बताता हूं कि ये जो केस चल रहा था एंटीलिया का, एंटीलिया क्या है ये बताइए, और उसके साथ साथ उस एंटीलिया का जो केस है वो मैं आपको बताता, बता देता हूं। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने देशमुख जो हैं, anil deshmukh जी, जो कि एक्स होम मिनिस्टर थे maharashtra के, उनके घर पे वापस रेड की है। ये रेड क्यों की है, इस रेड करने के बाद क्या किया ED ने, ये भी मैं बताऊंगा। तो अब चलते हैं आगे न्यूज पे। ED on rupees four crore हफ्ता, ये हफ्ता ट्रेल क्या है ये बताता हूं नेक्स्ट टू नेक्स्ट स्लाइड में। रेड करने के बाद maharashtra के जो एक्स होम मिनिस्टर थे anil deshmukh के, उनके दो एड्स को, कौन कौन है दो एड्स, क्या उनके पद थे, अनिल जी से उनका क्या संबंध था, ये तीनों चीजें बताऊंगा। ये देखिए नेक्स्ट जो स्लाइड है याहू फाइनेंस की न्यूज है, उन्होंने भी ये खबर दी। उससे पहले UPSC में क्या आ सकता है, UPSC में इसमें दो टॉपिक बनते हैं। एक एथिक्स का टॉपिक बनता है कि पॉलिटिशियंस और ब्यूरोक्रेट्स के बीच में जो नेक्सस है और उससे किस तरीके से अनुचित गतिविधि और जो भ्रष्टाचार की गतिविधियां होती हैं वो वो बताई जा सकती हैं, वो कैसे हो सकती हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं पीएमएलए जो है, prevention of money laundering act, उसके बारे में बात है, क्योंकि ED जो है वो prevention of money laundering act के अंतर्गत ही बनाया जाता है, तो उसकी भी चर्चा की जा सकती है। तो ये दो टॉपिक इंपॉर्टेंट है UPSC के लिए। अब चलते हैं आगे। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने कई प्रॉपर्टीज जो होम मिनिस्टर की थी वो जबकि उनको चेक किया, उनको सर्च किया और उनके जो पर्सनल सेक्रेटरी थे, एक थे संजीव पलांडे जी और दूसरे हैं कुंदन शिंदे साहब, उन दोनों को ही पकड़ लिया है और उनको अपनी कस्टडी में ले लिया है। किसके अंदर? मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस है उसके अंतर्गत। इस करप्शन केस में जो एफआईआर हुई थी ये उसके पहले अरेस्ट है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अब अरेस्ट होना शुरू हो गया है सिस्टम, और खासतौर पे देखिए पर्सनल सेक्रेटरी जो हैं और जो उसके साथ साथ पर्सनल असिस्टेंट हैं वो दोनों अरेस्ट हुए हैं। बहुत बड़ी बात है, बहुत मैटर है। अब मैं आपको छोटी सी कहानी दिखा देता हूं। 25 फरवरी 2021 को एक एक्सप्लोसिव से भरी हुई स्कॉर्पियो मुकेश अंबानी का घर जो था एंटीलिया, उसके बाहर मिलती है। अब मार्च चार, फोर्थ मार्च 2021 को उस स्कॉर्पियो का जो ऑनर था मनसुख हिरन, वो मृत पाए जाते हैं। तो ऐसा पूरा माना गया कि उनका मर्डर ही हुआ था। अब बात है अगली की जो सचिन वजे थे वहां पे, उसको नेशनल इन्वेस्टिगेशन जो एजेंसी थी उसने गिरफ्तार कर लिया। उस गिरफ्तारी के बाद जो परमबीर जी थे वो मुंबई पुलिस के जो कमिश्नर थे उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया, उनको उनको कमिश्नरेट पद से हटा दिया गया। जब उन्हें उस पद से हटाया गया तो उसके बाद उन्होंने चीफ मिनिस्टर को एक लेटर लिख के बहुत बड़े घोटाले की सफाई दी, और ये सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात आ गई anil deshmukh के लिए।
उन्होंने कहा, परमवीर जी जो थे कमिश्नर थे मुंबई पुलिस के, उन्होंने साफ साफ कहा कि anil deshmukh ने जो सचिन वजे थे और डीसीपी राजू भुजबल जी हैं उनसे और एसीपी संजय पाटिल से 100 करोड़ रुपए की घूस लेने के लिए कहा था। ये देखिए आप, होम मिनिस्टर किसी राज्य के वो ऐसा कह रहे हैं कि जो एसीपीज हैं, अलग अलग डीसीपीज हैं, उनसे कि भैया पैसे की उगाही करो, हफ्ता वसूली करो। ये कमिश्नर का और परमजीत जी जो हैं आईपीएस ऑफिसर हैं, उनका आरोप था। anil deshmukh जी ने साफ साफ कहा ये सब झूठे आरोप है, सब झूठ है, कुछ नहीं। और उन्होंने क्या सफाई दी वो भी मैं आपको आगे बताता हूं। इसी के साथ साथ अप्रैल फिफ्थ को मुंबई हाई कोर्ट ने डायरेक्ट किया CBI को कि एक प्रिलिमिनरी इंक्वायरी की जाए अगेंस्ट किसके, देशमुख साहब के। और 21 अप्रैल को उस इंक्वायरी के संबंध में CBI ने एक एफआईआर केस अगेंस्ट किया देशमुख के बाद, जो छोटी इंक्वायरी थी उसके ऊपर, देशमुख जी के ऊपर। ED ने भी साथ ही साथ एक मनी लॉन्ड्रिंग का केस जो था देशमुख के ऊपर किया। अब बात करते हैं कि इन्वेस्टिगेशन का स्टेटस क्या है। CBI ने क्या किया है कि देशमुख और उनके जो भी संबंधित एड्स थे, जैसे कि संजीव पलांडे मैंने बताया, कुंदन शिंदे हैं, परमवीर सिंह, इन सब का जो था स्टेटमेंट ले लिया है, लेकिन अरेस्ट अभी तक नहीं हुआ है। वहीं ED ने कल ही जो मैं बताया कि पहले अरेस्ट किए दो, दोनों, एक है संजीव पलांडे जी और दूसरे हैं कुंदन शिंदे जी। अब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने जो अरेस्ट किया वो इंपॉर्टेंट, वो है मनी लॉन्ड्रिंग का एक इश्यू। उसमें क्या हुआ कि जो तेरह बार बार जो सिस्टम है मुंबई में, बार चलते हैं वहां पे, उनमें से तेरह जो बार थे उनमें से लगभग चार करोड़ रुपए जो हफ्ता वसूली की गई थी उस पैसे से संबंधित ये केस है, उसकी वसूली से संबंधित है। और इसके इसके लिए ही रेड की गई और इसी के लिए पता किया गया कि कैसे कैसे मनी लॉन्डर की गई है शेल कंपनीज के माध्यम से। फिर जो देशमुख के परिवार सदस्य हैं उनके खातों में पैसा ट्रांसफर किया गया। अब कोर्ट में क्या स्टेटस है मैं बता देता हूं। anil deshmukh ने कहा है कि इस तरीके की जो CBI के हाथ में एफआईआर है उनको सब झूठी हैं, उसको डूबियस बोला है, नकली हैं, बेकार हैं, धोखेबाजी भरी हैं, तो उनको हटाना चाहिए। इसके साथ साथ maharashtra ने क्या किया है, जो एफआईआर दर्ज की है, CBI की एफआईआर है, उसमें से दो पैराग्राफ हटाने की बात की गई है जो कि देशमुख से संबंधित है। हाई कोर्ट ने केस की हियरिंग तो कंक्लूड कर ली है, लेकिन उन्होंने जो अपना जजमेंट है उसको रिजर्व रखा है और अभी तक जजमेंट दिया नहीं है। UPSC की थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। उसमें मैंने टॉपिक लिया है PMLA, prevention of money laundering act. Actually 2002 में लाया गया था, जिसे कि 2005 में एनफोर्स किया गया। ये एक विधि है, कानून है और ED जो है वो एक विधिक संस्था है, स्टेचुरी बॉडी है, ध्यान रखिएगा। इस तरीके के क्वेश्चन आते रहते हैं।
इसमें तीन बार अमेंडमेंट किया गया है, 2009 में, 2012 में और लेटेस्ट जो है वो 2019 में। ये 2019 का अमेंडमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बेसिक अमेंडमेंट UPSC एस्पिरेंट्स आपको याद होने चाहिए। इसके साथ साथ आप पीएमएलए के ऑब्जेक्टिव देखिए। सबसे पहला जो ऑब्जेक्टिव है वो है प्रिवेंटिंग मनी लॉन्ड्रिंग। मनी की जो लॉन्ड्रिंग होती है उसको प्रिवेंट करना। मनी लॉन्ड्रिंग साधारण शब्दों में ऐसा होता है कि बहुत सारे खातों में ऐसे इधर उधर पैसा ट्रांसफर कर दिया जाए जिससे कि जो उसका ओरिजिन है वो पता नहीं चले। ये एक टेक्नोलॉजी के यूज के थ्रू होता है, कई सारी शेल कंपनीज का यूज के थ्रू होता है जिसमें पचास साठ सौ पाँच सौ कंपनीज होती हैं जिसको आप इसके ओरिजिन ट्रेस करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। इससे क्या होता है, ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट किया जाता है इस मनी लॉन्ड्रिंग के थ्रू। इसके साथ साथ combating the channelizing of money into illegal activities and economic crime. सीधी सी बात है कि जो पैसा money launder black money to white money करके उसको इलीगल एक्टिविटी, अवैध गतिविधियां जैसे स्टोन पेल्टिंग का भी जो काम है या फिर जो नक्सलाइट्स हैं उनके पास जो पैसा आ रहा है वो ये सब चीजें और इकोनॉमिक क्राइम है जो मेहुल चौकसी और जैसे ये जो लोग हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित काम करके धन की उगाही करके अनुचित गतिविधियों में लगाते हैं। प्रॉपर्टी को अपने कब्जे में रखना और जो कि मनी लॉन्ड्रिंग में से बनी थी उस जमीन या फिर उस संपत्ति को कब्जे में लेकर उसका निपटान करना। इसके साथ साथ अगर और भी कोई इशू आता है इससे संबंधित या कोई इंसिडेंट आता है मनी लॉन्ड्रिंग का तो उसमें मदद उपलब्ध कराना, ये पीएमएलए की जो ED है उसके काम है और उसके टारगेट्स हैं। तो इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।